हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya एक्सेलेंट यूट्यूब channel पे। तो फाइनली साथियों, आज की डेट में आईटीआई डिग्री डिप्लोमा छात्रों के लिए वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसके बारे में हम पूरी जानकारी बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखिएगा और चैनल पे यदि आप नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले आप इस नोटिफिकेशन का डेट देख लीजिए, किस डेट का ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, अर्थात वैकेंसी का नोटिफिकेशन कब का जारी किया गया। तो 11 फरवरी 2022 का जारी किया गया, जो कि कल की डेट का जारी किया गया। और यहाँ पर ये जो वैकेंसी निकल कर आई एन आर एल की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट यदि फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बशर्ते ये जो वैकेंसी निकल के आ रही एक ट्रेनिंग के अंतर्गत वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करेंगे। जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन के साथ साथ यहाँ पर पोस्ट के बारे में और यहाँ पर कितने पोस्ट खाली है सब कुछ यहाँ पर जानकारी रखी गई है। यदि आप पहले पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको केमिकल प्लांट में वैकेंसी निकल के आ रही अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत, जिसमें एससी के लिए तीन पद खाली है, एसटी के लिए दो, ईडब्ल्यूएस के लिए दो और जनरल के लिए ग्यारह पद खाली है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर जो छात्र बीएससी से केमिस्ट्री से बीएससी केमिस्ट्री से जो छात्र किए हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, बशर्ते उनका जो यहाँ पर परसेंटेज होना चाहिए पैंतालीस परसेंटेज होना चाहिए, वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप जैसे ही आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको दूसरे नंबर पे देखने को मिल जाता है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, जो कि मार्केटिंग के अंतर्गत यहाँ पर रखी गई, जिसमें तीन पद खाली है, जिसमें जनरल के लिए दो है और ओबीसी वालों के लिए एक है, जिसमें आपका फुल टाइम बी एम बी ए या पीजीडीएम किए हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इस तरह आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन के अंतर्गत यहाँ पर वैकेंसी देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं आईटीआई छात्रों के लिए, तो साथ ही साथ आईटीआई छात्र और जो छात्र दसवीं पास है वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो छात्र आईटीआई वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन या टर्नर से किए हैं वो लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ लिखा गया है मिनिमम टेंथ पास आपका होना चाहिए, उसके साथ साथ आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए और जो आपका आईटीआई कंप्लीट होगा वो दो वर्ष का कोर्स होना चाहिए, वन ईयर का कोर्स नहीं होनी चाहिए और टू ईयर का कोर्स जो होना चाहिए रेगुलर होना चाहिए। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। और जो छात्र यहाँ पर कमेंट करके पूछते हैं कि सर ये जो वैकेंसी की जानकारी है एनसीवीटी वालों के लिए या एससीवीटी वालों के लिए, तो आप यहाँ पर खुद ही पढ़ सकते हैं। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों के लिए निकल के आ रही है, तो दोनों लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। सेम यहाँ पर आपको आईटीआई में यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन और फिर यहाँ पर टर्नर में भी देखने को मिल जाते हैं, सेम कंडीशन यहाँ पर रखी गई है। इसके बाद फीटर, प्लम्बर और यहाँ पर कंप्यूटर साइंस वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नीचे आप आ जाते हैं तो यहाँ पर इसके बारे में जानकारी दी गई कि कब तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो ये जो फॉर्म है इसकी डेट बहुत ही कम रखी गई है, बारह फरवरी दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और 19 दो 2022 तक आपका भरा जाएगा, मतलब कि बहुत ही कम समय बचा हुआ है। और इसकी जो वेबसाइट है जहां से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे W W W dot N R L dot co dot in है, जहां से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। नीचे आप जैसे ही आ जाते हैं इसके बारे में आपको अदर जानकारी, फॉर्म भरने की तरीका और यहाँ पर अदर जानकारी दी गई, लेकिन वो जो यहाँ पर महत्वपूर्ण नहीं, महत्वपूर्ण ये है कि कितना यहाँ पर उम्र मांगा गया, क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया। तो यहाँ पर जो उम्र मांगा गया है साथियों, आप यहाँ पर खुद ही पढ़ सकते हैं। इसमें आपका बत्तीस ईयर से कम आपका उम्र, सॉरी बत्तीस ईयर से ज़्यादा आपका उम्र नहीं होना चाहिए। और जो उम्र आपका काउंट किया जाएगा, एक यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो उम्र काउंट किया जाएगा साथियों, यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हैं एक दो दो हज़ार बाईस से आपका उम्र काउंट किया जाएगा, जो कि यहाँ पर साफ साफ लिखा भी गया है। नीचे आप जैसे ही आ जाते हैं यहाँ पर आपको अदर जानकारी इसके बारे में देखने को मिल जाती है, कितना ट्रेनिंग के तौर पर आपको पेमेंट दिया जाएगा। तो जो छात्र डिग्री डिप्लोमा इंजीनियरिंग से है उन लोगों के लिए सत्रह हज़ार यहाँ पर पर मंथ दिया जाएगा और जो छात्र आईटीआई लेवल से फॉर्म को अप्लाई करें उनको बारह हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। और जो यहाँ पर अदर वाले हैं अर्थात दसवीं पास वाले हैं उनको यहाँ पर कुछ ही कम चौदह सौ पंद्रह रुपये पर मंथ देने की बात कही गई है। कुछ इस तरह का यहाँ पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, लेकिन वैकेंसी की जो यहाँ पर पोस्ट है वो काफ़ी कम पदों पर ही वैकेंसी निकल के आ रही है, जो कि अदर जो छात्र हैं आईटीआई की जो अलग अलग ट्रेड से किए हैं उनके लिए वैकेंसी नहीं है। तो यदि आप अदर ट्रेड से होंगे तो कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल पर यदि आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी वैकेंसी आती है तो सबसे पहले आपको जानकारी मिलती रहेगी।